ये छात्र छात्राओं, आज हम अपने BA part 1 के प्रथम पहले पेपर प्राचीन भारत के इतिहास के अंतर्गत वैदिक संस्कृति या वैदिक काल के बारे में बात करेंगे। अभी तक हम अपने वैदिक काल के बारे में वैदिक काल निर्धारण, आर्यों के मूल निवास, आर्यों की राजनीतिक स्थिति और आर्यों की सामाजिक स्थिति के बारे में बात कर चुके हैं। आज हम बात करेंगे कि आर्यों की अर्थव्यवस्था किस प्रकार की थी, उनकी आर्थिक स्थिति कर क्या थी। वेदों के अध्ययन से हमको इस बात का कि उल्लेख मिलता है, जानकारी मिलती है कि आर्य सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता थी और यह सभ्यता मूलतः कृषि एवं पशु पर पशुपालन पर आधारित थी। यानी अर्थव्यवस्था की प्रमुख आर्थिक गतिविधि पशुपालन था और कृषि थी। ज़्यादातर पशुपालक गोमत कहलाते थे। चारागाह के लिए उत्यति या गव्य शब्द का प्रयोग हुआ है। दूरी को गवयूति और पुत्री को दुहिता तथा युद्धों के लिए गविष्ठी शब्द का प्रयोग हुआ है। इस प्रकार हम ये देखते हैं कि पशुपालन को बहुत ही महत्व दिया गया है। पशुपालन को पशु को पशुधन कहा गया है। वेदों में पशुओं को पशुधन कहा गया है। राजा प्रजा पर कर नहीं लगाता था। प्रजा स्वेच्छा से अपने उपज का, अपनी आय का एक भाग नजराने के रूप में राजा को देती थी। आर्यों के घर घास फूस और काष्ठ से निर्मित होते थे, यानी कि पक्के मकान ज़्यादा नहीं बनते थे। उस समय भी ऋण लेने देने की प्रथा प्रचलित थी, जिसे कुसीद कहा जाता था। बैलगाड़ी, रथ एवं नाव यातायात के प्रमुख उदाहरण थे, प्रमुख साधन थे। शतपथ ब्राह्मण में हमें कृषि की समस्त प्रक्रियाओं का उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद के प्रथम और दसवें मंडल में बुआई, जुताई, फसल की गहाई आदि का वर्णन है। ऋग्वेद में केवल जौ नामक अनाज का उल्लेख मिलता है और ऋग्वेद के चौथे मंडल में हमें कृषि का वर्णन मिलता है। किंतु परवर्ती वैदिक साहित्य में हमें गेहूं, चावल आदि की जानकारी भी मिलती है। गेहूं को गोधूम और चावल को ब्रीही कहा गया है। काठक संहिता में 24 बैलों द्वारा हल खींचे जाने का, अथर्ववेद में वर्षा, कूप और नाहर का तथा यजुर्वेद में हल का सीर के नाम से उल्लेख है। यानी इस काल में भी कृत्रिम सिंचाई की व्यवस्था थी।
पशुपालन उनकी आजीविका का प्रमुख साधन था। गाय विनिमय का प्रमुख साधन थी। ऋग्वैदिक काल में भूमिदान या व्यक्तिगत भू स्वामित्व की धारणा विकसित नहीं हुई थी। आर्यों के द्वारा सीमित व्यापार प्रथा का प्रचलन था। व्यापार विनिमय पद्धति पर आधारित था। समाज यानी कि जो वस्तु विनिमय है उस आधार पर जिसको जो आवश्यकता है और जिसके पास जो है जो है वो आवश्यकता वाली व्यक्ति को दे देगा और आवश्यक यानी जैसे मान लीजिए एक जुलाहा है और उसे लकड़ी की कोई चीज़ चाहिए तो वह जुलाहा अपने द्वारा बुना हुआ कपड़ा उस व्यक्ति को देगा जो काश्तकार है और उस कपड़े के एवज में काश्तकार उसको उसके द्वारा चाही गई काष्ठ की वस्तु देगा। इस तरीके से वस्तु विनिमय के आधार पर व्यापार प्रचलित था। समाज का एक वर्ग पाणी व्यापार किया करता था। राजा राजा को नियमित रूप से कर देने या भू राजस्व देने की प्रथा नहीं थी। केवल स्वेच्छा से भाग या नजराना दिया जाता था। पराजित कबीला भी विजयी राजा को भेंट देता था। अपने धन को राजा अपने साथियों के बीच में बांटता था। इस समय धातु या सिक, या सिक्के प्रचलित थे। ऋग्वेद में उल्लेखित धातुओं में सर्वप्रथम धातु अयस, तांबा या कांसा था। वे सोना यानी हिरण्य या स्वर्ण एवं चांदी से भी परिचित थे, लेकिन ऋग्वेद में लोहे का उल्लेख नहीं मिलता है। निष्क संभवतः सोने का आभूषण या मुद्रा था जो विनिमय के काम आता था। आर्यों के कुछ उद्योग धंधे भी प्रसिद्ध थे, जिनमें ऋग्वैदिक काल में घरेलू जरूरतों की पूर्ति के लिए उद्योग थे। बढ़ाई व धूकर का कार्य अत्यंत महत्वपूर्ण था। अन्य प्रमुख उद्योग वस्त्र, बर्तन, लकड़ी व चर्म कार्य था। स्त्रियाँ भी चटाई बनाती थी। क्योंकि आर्य युद्ध प्रिय थे, इसलिए रथ बनाने वाले काष्ठकार और तलवारें बनाने वाले जो धातुकार थी उसका बहुत महत्व था। तो रथ बनाने का उद्योग और अस्त्र शस्त्र बनाने का उद्योग एक बहुत महत्वपूर्ण उद्योग था। इसके अतिरिक्त वस्त्र बनाने का, बर्तन बनाने का और चमड़े की चीज़ें बनाने का भी उद्योग बड़ा ही महत्वपूर्ण था आर्यों के समय में। अब हम बात करते हैं आर्यों की धार्मिक स्थिति। आर्यों की धार्मिक स्थिति के बारे में यदि अगर हम बात करते हैं तो हमें आर्यों की धार्मिक स्थिति दो स्तर पर दिखाई देती है। आर्यों के धार्मिक जीवन दो स्तर पर था, भौतिक या लौकिक जीवन और पारलौकिक जीवन के बारे में।
आर्य मूलतः आनंदमयी प्रवृत्ति के व्यक्ति थे और उनका यह मानना था कि जीवन में आनंद अवश्य होना चाहिए और यह जो जीवन मिला है इसे आनंद पूर्वक व्यतीत करना चाहिए। और इसलिए हमें जब हम वेदों का अध्ययन करते हैं तो आर्य प्रवृत्तिवादी दिखाई देते हैं, यानी वे जीवन और लोक में प्रवृत्त दिखाई देते हैं और इसीलिए लोक कल्याण और जन कल्याण उनके जीवन का महत्वपूर्ण आधार था। आर्यों का जो लौकिक धर्म था, वह लौकिक धर्म क्योंकि आर्यों के द्वारा एक नई सभ्यता की स्थापना की गई थी, तो वे समस्त प्राकृतिक शक्तियाँ जो उसके जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण थी, उन शक्तियों का आर्यों के द्वारा मानवीकरण किया गया। और पहले तो उनका प्राकृतिक शक्तियों का दैवीकरण किया गया, फिर उन देवताओं का मानवीकरण किया गया और उन्हें मनुष्य का मित्र माना गया। आर्यों ने देवताओं के तीन वर्गीकरण किए, पृथ्वीवासी, आकाशवासी एवं अंतरिक्षवासी। जो पृथ्वी पर प्राकृतिक शक्तियाँ थी जैसे नदियाँ, पहाड़, वनस्पति, और जो आकाश में विद्यमान थी सूर्य, चंद्रमा, वायु, और जो हमें दिखाई नहीं देती लेकिन महसूस होती है, उन शक्तियों को अंतरिक्षवासी देवताओं के रूप में स्वीकार किया गया। अब ये अंतरिक्षवासी, आकाशवासी और पृथ्वीवासी देवता मनुष्य के कल्याण के भाव के लिए हैं, तो इन देवताओं का, इन दैविक शक्तियों का मानवीकरण किया गया कि ये जो देवता हैं ये जब प्रसन्न होते हैं तो वर देते हैं, किंतु यदि अप्रसन्न हो जाते हैं तो श्राप देते हैं, जिससे मनुष्य का अनिष्ट होता है। तो मनुष्य को अपना अनिष्ट नहीं करना है, उसे देवताओं का श्राप नहीं लेना है, उसे सिर्फ देवताओं से वर सिद्धि की प्राप्ति करनी है। आर्य अपनी उपासना पद्धति में, अपने मंत्रों में, अपने जीवन की उन सब चीज़ों को देवताओं से मांगते हुए दिखाई देते हैं कि उन्हें पुत्र चाहिए, बैल चाहिए, गाय चाहिए, खेती उनकी अच्छी हो, फसल उनकी अच्छी पके, सूर्य प्रॉपर रोश बराबर रोशनी दे, गर्मी ऊष्मा दे, चंद्रमा की शीतलता भी उनकी खेती को चाहिए, वर्षा इंद्र और पर्जन्य समय समय पर वर्षा करते रहें ताकि उनका अनाज अच्छा हो। तो यज्ञ इत्यादि के माध्यम से देवताओं को हवि के दे करके, उनको भाग दे करके वे प्रसन्न करने का कार्य किया करते थे। तो इस प्रकार से लौकिक जीवन में जो देवता थे जिन्हें मानवीय स्वरूप प्रदान किया गया, लेकिन मानव से वे श्रेष्ठ थे।
मानव से श्रेष्ठ इस प्रकार से थे कि ना तो वो जन्म लेते थे, ना वो मरते थे, वे चिर युवा थे, यानी वे अजर अमर थे और कभी भी बूढ़े नहीं होते थे, बीमार नहीं होते थे। और आर्यों के द्वारा स्वर्ग और <clears throat> नरक की भी परिकल्पना की गई। यानी अगर हम अच्छे कार्य करेंगे तो स्वर्ग में जाएँगे और यदि बुरे कार्य करेंगे तो नरक में जाएँगे, जहाँ घोर यंत्रणा व कष्ट उनको भुगतना पड़ेगा। तो लौकिक जीवन के विकास के लिए आर्यों का जो धार्मिक जीवन था वह वस्तुतः बहुदेववादी था और बहुदेववादी ये जो ईश्वरीय परिकल्पना की गई थी, वस्तुतः आर्यों के लौकिक जीवन के विकास के लिए इन प्राकृतिक शक्तियों की उपासना को की पद्धति आर्यों के द्वारा प्रारंभ की गई थी। किंतु जब हम आर्यों का, जब हम वेदों का गहनता से अध्ययन करते हैं, तब हम देखते हैं कि उन्होंने एक ईश्वर की परिकल्पना भी की है। ऋग्वेद में ही उस एक ईश्वर को परम ब्रह्म या ब्रह्म के नाम से जाना गया, पुकारा गया और वहाँ मिलता भी है अहम ब्रह्मास्मि एको अहम द्वितीयो न अस्ति भूतो न भविष्यति। मैं ब्रह्म हूँ, मैं एक ही हूँ, मेरे जैसा दूसरा कोई नहीं है, ना पहले कभी दूसरा कोई था और ना ही मेरे बाद कोई दूसरा होगा। इस तरीके से परम पिता परमेश्वर जो सर्वशक्तिमान है, जो अजर अमर शाश्वत नित्य है, समस्त दिव्य गुणों गुणों से परिपूर्ण है, उस ब्रह्म या परमात्मा जो परमात्मा है, जिसमें हम सभी आत्माओं का अंश है, हम सभी को, हम सभी की आत्मा उसी परमात्मा से निकली है और मृत्यु उपरांत वह आत्मा उसी परमात्मा में विलीन हो जाती है। इस प्रकार का पारलौकिक व आध्यात्मिक धर्म भी हमको वेदों में दिखाई देता है। वेदों में हमें धार्मिक जीवन के अंतर्गत ऋत की अवधारणा भी दिखाई देती है। ऋत की अवधारणा का तात्पर्य वेद, वेदों में ऋषि कहते हैं कि ऋत ने जो नियम बनाए हैं, मनुष्य को उन नियमों की पालना करनी है। यदि मनुष्य ऋत के नियमों की पालना नहीं करेगा तो वरुण उन्हें दंडित करेगा।
ये एक तरीके से पर्यावरण या सृष्टि संतुलन का का नियम मान सकते हैं कि पर्यावरण व सृष्टि के अंतर्गत जो एक शाश्वत नियम है, हमें उन नियमों का पालन करना है और उन नियमों का पालन करते हुए ही अपना जीवन व्यतीत करना है। यदि कोई भी व्यक्ति इन नियमों का व्यतिक्रम करता है तो ईश्वर या वरुण हमें दंडित करता है। तो इस प्रकार एक अनुशासनबद्ध जीवन को स्थापित करने के लिए आर्यों के द्वारा ऋत की अवधारणा को स्थापित किया गया। आर्यों के धार्मिक, आर्थिक, सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन के साथ साथ हम ये देखते हैं कि आर्यों ने अपनी परिस्थितियों को धीरे धीरे उनके जीवन का विकास हुआ और उत्तर वैदिक काल तक आते आते उनका जो साम्राज्य, जो राज्य था, वह जनपदों से महाजनपदों में परिवर्तित होता हुआ हमें दिखाई देता है। और इस तरह से <clears throat> वैदिक काल के हम प्रारंभिक जीवन के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक व धार्मिक इतिहास की जानकारी प्राप्त करते हैं।